Hi, this is N H Green from Green English. आज हम story of English chapter 4 middle English की summary और paraphrasing देखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जनरली जो है Old English पीरियड को समाप्त 1066 एडी में माना जाता है, क्योंकि नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट जो इसी साल हुआ था और नॉर्मन जो लोग थे वह फ्रांस से आए हुए लोग थे, फ्रेंच पीपल थे। लेकिन MIDDLE ENGLISH का जो अस्तित्व है वो 1150 एडी से कंसीडर किया जाता है, करीबन 100 साल के बाद। और जो है MIDDLE ENGLISH पीरियड 1150 से 1500 एडी तक माना जाता है। ओके, और इन दोनों पीरियड के बीच में जो ट्रांजिशनल पीरियड था, ट्रांजिशन कहने का मतलब, मतलब ये हुआ कि एक रूप से दूसरे रूप में बदलना, यानी पहले Old English और फिर MIDDLE ENGLISH, इन दोनों के बीच के जो पीरियड थे वो ट्रांजिशन पीरियड थे, यानी उसमें जो चेंजेस हुए। इस कंडीशन में जो है लैंग्वेज वो पूरी तरह से फ्लक्स कंडीशन में था, क्योंकि लैंग्वेज डेवलपमेंट जो है वो इधर भी जाता है इधर भी जाता है, तो ये ट्रांजिशन पीरियड था। लेकिन दो जो सबसे सिग्निफिकेंट इवेंट्स हुए जो MIDDLE ENGLISH और को Modern English इन दोनों में डिस्टिंग्विश करता है, अंतर करता है, वह है पहला प्रिंटिंग जो टेक्नोलॉजी है उसके एस्टेब्लिशमेंट और दूसरा ग्रेट वॉवेल शिफ्ट। आज जो है हम विश्व को बिना प्रिंटिंग प्रेस टेक्नोलॉजी से के कंसीडर नहीं कर सकते हैं। और यह प्रिंटिंग प्रेस जो है यह विलियम कैक्सटन के द्वारा वेस्टमिनिस्टर एबे में 1476 एडी में एस्टैब्लिश किया गया और इसने बहुत ही हीरोइक रोल, ऐतिहासिक रोल निभाया इंग्लिश लैंग्वेज के डेवलपमेंट में और इंग्लिश लैंग्वेज को स्टैंडर्डाइज किया। हालांकि इंग्लिश लैंग्वेज जो है अभी भी MIDDLE ENGLISH की डायलेक्टिकल थी, लेकिन धीरे धीरे Modern English में यह एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज बना और Modern English में स्टैंडर्ड लैंग्वेज बना, फिर भी इसके काफ़ी वेराइटीज थे, कुछ रीजनल यानी कुछ स्पेशल जगहों पे कुछ दूसरे फोनोलॉजी या टंग या साउंड के साथ बोली जाती थी, और कुछ इंटरनेशनल, जैसे इंटरनेशनल की अगर बात की जाए तो Indian English, Canadian English, American English, ये सारे इंग्लिश में कुछ ना कुछ थोड़ा फर्क होता है। ओके, सबसे बड़ा जो है लिंग्विस्टिक जो चेंज, लैंग्वेज में जो चेंज हुआ था वो ग्रेट वॉवेल शिफ्ट था। और ग्रेट वॉवेल शिफ्ट में इंग्लिश में जो लॉन्ग वॉवेल्स थे उसमें चेंजेस हुए, हालांकि कॉन्सोनेंट में भी चेंज हुए, लेकिन यह जो है काफी कम हुए। Okay, dialects of middle English, old English में चार डायलेक्ट्स थे, Northumbrian dialect, कैंटिस, मर्शियन और वेस्ट सैक्सन, ये चार डायलेक्ट थे। लेकिन MIDDLE ENGLISH में ये चार dialect plus one dialect, five dialects, और इन चार डायलेक्ट्स के अंदर भी कुछ चेंजेस हुए। सिर्फ एक कैंटिश जो डायलेक्ट है वो अनचेंज्ड रहा, क्योंकि अब जो है नॉर्दर्न जो है नॉर्दर्न नॉर्थम्बरियन डायलेक्ट की जगह पे नॉर्दर्न इस्तेमाल हुआ। और इसके अलावा जो है वेस्ट सैक्सन को अब साउदर्न डायलेक्ट कहा जाने लगा। मर्शियन जो है दो डायलेक्ट में डिवाइड हुई, एक जो था ईस्ट मिडलैंड और एक वेस्ट मिडलैंड डायलेक्ट था, और केंटिश में कोई चेंजेस नहीं हुए। ओके, और इंग्लिश की जो उत्पत्ति हुई, जो आज हम इंग्लिश इस्तेमाल करते हैं Modern English, यह ईस्ट मिडलैंड डायलेक्ट से हुआ। ओके, और यह जो डायलेक्ट है ये बहुत ही ज्योग्राफिकल कंसिडरेशन के हिसाब से जो पीपल जो इम्पोर्टेंट माना जिन लोगों ने जिसका इस्तेमाल किया, उसकी वजह से यह डायलेक्ट जो है काफ़ी आगे बढ़ी। और जेफरी चौसर जो राइटर हैं इस डायलेक्ट को लेकर काफ़ी आगे उन्होंने इस पर वर्क किया, जिससे यह काफ़ी डेवलप्ड हुआ। ओके, MIDDLE ENGLISH वोकेबुलरी, इसमें जो है फ्रेंच शासक जो थे, फ्रांस के जो शासक थे, उनका जो रूल था, उनका जो शासन था, जिसकी वजह से काफ़ी जो है फ्रेंच वर्ड्स इंग्लिश के अंदर आ गए। और ये जो वर्ड्स थे ये डिग्निटी से रिलेटेड, ऑनर से रिलेटेड और रॉयल ऑफिसेज से रिलेटेड, इन शाही वर्ड्स थे, सम्मान के वर्ड्स थे। और इन वर्ड्स में से कुछ वर्ड्स जैसे रेल्म शासन के थे, कुछ श्रद्धांजलि के लिए prince, princess, duke, duchess, okay, castle, palace और सोवरिन, ये सारे वर्ड्स थे। और करीबन थर्टीन एंड फोर्टीन सेंचुरी में फ्रेंच, हालांकि धीरे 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 इसका डेवलपमेंट हुआ, लेकिन थर्टीन फोर्टीन में कुछ ज़्यादा हुआ। और एक एस्टिमेट के अनुसार करीबन दस हजार नए जो शब्द हैं वह फ्रेंच से इंग्लिश में आए, और जिनमें से हम 75% आज भी उनका इस्तेमाल करते हैं। और इनमें से जो ज़्यादा वर्ड्स जो थे वो लॉ से रिलेटेड, लिटरेचर से रिलेटेड, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, रिलीजन से रिलेटेड और फैशन से रिलेटेड थे। और दूसरा जो इन्फ्लुएंस हुआ वो लैटिन का था। और लैटिन का इन्फ्लुएंस, लैटिन से कुछ वर्ड तो डायरेक्टली आए इंग्लिश के अंदर, लेकिन कुछ वर्ड्स फ्रेंच में गए और फ्रेंच से फिर रिफाइन होके फिर इंग्लिश में आए। इनमें से जो कुछ वर्ड्स थे वो history, index, intellect, legal, magnify, picture, genius, summary, substitute, temperature और प्राइवेट थे। MIDDLE ENGLISH Grammar को अगर देखा जाए तो MIDDLE ENGLISH Grammar में जो चेंजेस हुए बहुत ही एक्सटेंसिव लेवल पे चेंजेस हुए, विस्तार चेंजेस हुए, जिसमें फोनोलॉजी जो है, साउंड सिस्टम जो है वो बहुत ही चेंज हुआ। क्योंकि Old English में पहले इन्फ्लेक्शन बहुत इस्तेमाल होते थे। इन्फ्लेक्शन का मतलब होता है कि ग्रामेटिकल जो चेंजेस थे वर्ड्स के लास्ट में, जिन्हें हम जेंडर या टेंस या सिंगुलर से।
थे तो वो काफ़ी इस्तेमाल होते थे Old English में, जिसके वजह से यह एक स्टैंडर्ड नहीं था, एनालिटिकल डायलेक्ट नहीं था। लेकिन यहाँ पे MIDDLE ENGLISH में जो है ये धीरे धीरे सब चीज़ ख़त्म हो गई और इन्फ्लेक्शन ख़त्म होने की वजह से एक एनालिटिकल डायलेक्ट्स बना। और दूसरा जो है अनदर मेजर फेनोमेनन, दूसरा सबसे मेजर जो घटना था वह यह था कि great vowel shift. Great vowel shift जो है, अगर मिडिल और Modern English में दोनों में अगर हम कॉन्सोनेंट सिस्टम को देखा जाए तो बहुत ही कम अंतर मिलता है, लेकिन वॉवेल को देखेंगे तो लॉन्ग वॉवेल काफ़ी जो है वो शॉर्ट वॉवेल में चेंज हो गया और यह चेंज बहुत ही बड़े पैमाने पे हुआ, जिसकी वजह से जो है यह एक सीरीज ही पूरी तरह से चेंज हो गया और यह लॉन्ग वॉवेल को बहुत ही इफेक्ट करता था किया, तो इसे ही हम ग्रेट वॉवेल शिफ्ट कहते हैं। अब MIDDLE ENGLISH Literature हम देखते हैं। MIDDLE ENGLISH जो है लिटरेचर, यह इसमें पहला जो फेज था वो 1150 एडी से 1215 एडी तक था और इसमें केवल वैसे वर्क थे जो रिलीजियस नेचर के थे, यानी धर्म से रिलेटेड थे। और इस में जो था वो फ्रेंच लिटरेचर जो था वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता था। ओके, लेकिन जो दूसरा फेज था वो 1250 से 1350 तक, यह जो है एक पूरी तरह से एक क्षमता रखता था, क्योंकि इसमें डायलेक्ट जो है वो इस्तेमाल होने शुरू हो गए और डायलेक्ट के जो सब डिवीजन थे वो इस्तेमाल होने शुरू हो गए और बहुत से फ्रेंच रोमांस के जो है ट्रांसलेशन भी हुए, जिसमें जिसमें ले ऑफ हैवलॉक द डेन भी है जो मिडलैंड डायलेक्ट में है। ओके, और यह यह पोएम जो है पूरी तरह से बताता है किस तरह इन्फ्लेक्शन जो है वो खत्म हो चुके थे और वोकेबुलरी जो है फ्रेंच से पूरी तरह से मिल चुकी थी। इसके अलावा दो वर्क और, एक the romance of the rose जो जेफरी चौसर के द्वारा लिखा गया था और एक रोमांस ऑफ किंग। इसमें यह भी बताता है कि कैसे जैसे है आ, फ्रेंच वर्ड्स बहुत ज़्यादा कैसे ये इंग्लिश में यानी इस डायलेक्ट में कैसे ज़्यादा इस्तेमाल किए गए हैं। ओके, और second half of fourteen century जो 1300 से 1400 था, इसमें कुछ इंडिविजुअल व्यक्तिगत राइटर आ गए और इस फेज को जो है हम क्लासिकल MIDDLE ENGLISH के नाम से भी जानते हैं। और इसमें के जो नोटेबल राइटर हैं, जो मेन मेन राइटर हैं, वो चौसर थे, जॉन गॉवर थे, विलियम लैंगलैंड और जॉन विक्लिफ। और इनके जो वर्क्स जो हैं इस एज को बिल्कुल आउटस्टैंडिंग एज बनाते हैं। और इनके जो कुछ वर्क्स थे, well known work of these writers, Chaucer के the prologue of the Canterbury Tales और कैंटरबरी टेल्स। प्रोलॉग का मतलब होता है प्रस्ताव, ये बिल्कुल सेपरेट होता है किसी भी वर्क से सेपरेट, उसके पहले जो प्रस्ताव होते हैं उसे प्रोलॉग कहते हैं। The Canterbury Tale, the legend of good women, the book of duchess, the house of fame, the parliament of fowls, ये सारे वर्क जो थे चौसर के थे। और गौवर के जो थे मेडिटेंटिस, उसके बाद वॉक्स क्लेमेंटिस और कॉन्फेसियो एमेंटिस। कॉन्फेसियो एमेंटिस इंग्लिश में थी, जबकि स्पेकुलम मेडिटेंटिस जो थी यह आपके फ्रेंच में थी और वॉक्स क्लेमेंटिस यह लैटिन में थी। और लैंगलैंड की पेयर्स ऑफ प्लोमन विक्लिफ की बाइबल ट्रांसलेशन थी। और इसके अलावा भी इस एज के जो दो सबसे महत्वपूर्ण वर्क थे, वो ऑथर का नाम वहाँ पे नहीं है किसने लिखा है, लेकिन वह द पर्ल और Sir Gawain and the Green Knight, जिसमें Sir Gawain and the Green Knight जो है यह इंग्लिश पोइट्री का ग्रेट एग्जाम्पल आज भी कंसिडर किया जाता है। और इनमें सबसे जो शिखर पे अगर पोइटिक कहें, पोइट्री कहें किनकी थी, तो वो जेफरी चौसर की थी, क्योंकि जेफरी चौसर की पोइट्री से MIDDLE ENGLISH के पूरे लोगों का जो है वो लाइफ और एक्टिविटी जो है पूरा दिखता है। और चौसर जो चौसर का जो वर्क है वह Middle English grammar, vocabulary and pronunciation को जानने का एक अच्छा स्रोत है। वैसे मैंने इस पे एक पूरी टेक्सचुअल वीडियो भी बनाई जिसमें टेक्स्ट के साथ साथ मैंने मीनिंग को डिस्कस किया है, तो वह भी आप जाके जो है GREENE ENGLISH में जाएं, प्लेलिस्ट में और 12th English एंटर में जाके वहां से भी आप देख सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो काफ़ी आपको हेल्प पहुँचाई पहुँचाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.